Steel structure drawing का Beam to beam connection का क्वेश्चन कराएंगे। ये क्वेश्चन आपका यूबीटीआर, यदि उत्तराखंड से आप डिप्लोमा कर रहे हैं सिविल INGENEERING से, तो आपके 6 सेमेस्टर में structural Drawing में भी आपका ये पार्ट आएगा Beam to beam connection का। यदि आप यूपी से डिप्लोमा कर रहे हैं 6 सेमेस्टर में है, तो steel structure drawing में आपके पास भी ये कंप्लीट ड्राइंग आएगी। ठीक है, तो लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, देखो हम आपको बिल्कुल बेसिक से बताएंगे और सारी इंफॉर्मेशन बिल्कुल बेसिक के साथ देंगे। ठीक, मैं आपको बता देना चाहता हूं, यदि आप हमारे साथ उत्तराखंड और यूपी की सिविल INGENEERING से जो बच्चे डिप्लोमा कर रहे हैं वो ड्राइंग पढ़ना चाहते हैं, तो हमारी एप्लीकेशन GURUJI ENGINEERING DRAWING को डाउनलोड कीजिए, क्योंकि जो बच्चे बीटी यूपी उत्तर प्रदेश से डिप्लोमा कर रहे हैं 6 सेमेस्टर में, उनके पास steel structure drawing है, और जो बच्चे उत्तराखंड यूबीटीआर से डिप्लोमा कर रहे हैं 6 सेमेस्टर में है, सिविल INGENEERING के बच्चों के लिए मैं बता रहा हूं, उनके पास structural Drawing है। ठीक है, जिसमें हम आपको प्रॉपर steel structure drawing और structural Drawing उत्तराखंड की बिल्कुल बेसिक्स है और आपको हाई लेवल तक की पूरी कंप्लीट ड्राइंग हम यहाँ पर आपको कवर अप कराएंगे। ठीक, आपको ये मैं बता देना चाहता हूँ, जो मैंने ये आइसोमेट्रिक यहाँ पर एक पिक्चर लगाई, एक डायग्राम लगाया, आपको ये दिया नहीं जाएगा आपके पेपर में। ठीक है, आपकी इमेजिनेशन पावर बढ़ाने के लिए कि आपको पता रहे कि Beam to beam connection हमें कैसा दिखाई देता है, मेन बीम क्या होती है, सेकेंडरी बीम क्या होती है, वो सारी चीजें समझाने के लिए मैंने ये आइसोमेट्रिक यहाँ पर एक डायग्राम लगाया है। ठीक है, तो क्वेश्चन कैसा आपको दिया जाता है और क्या आपको डिटेल एक्स्ट्रा चाहिए I S 800 2007 से, यानी कि स्टील टेबल I S 800 2007 से क्या आपको वैल्यू चाहिए होगी, क्या मान चाहिए होगा, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि क्वेश्चन आपको कहां तक दिया जाता है और आपको आगे क्या आवश्यकता पड़ती है स्टील टेबल की। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन को रीड करते हैं। क्वेश्चन आपको दिया गया है, अगर आपको Beam to beam connection का क्वेश्चन आएगा तो इस प्रकार से आएगा जैसे मैं यहां पर दिया है। ठीक है, Beam to beam connection का चाहे framed Beam connection का क्वेश्चन आए या सीटेड Beam कनेक्शन का क्वेश्चन आए, तो चलिए समझते हैं प्रॉपर रूप से। यहां पर लिखा है draw front and side elevation. आपको Beam to beam connection का फ्रंट एलिवेशन बनाना है एंड साइड एलिवेशन बनाना है of a framed beam to beam connection. यहां पर कैसा कनेक्शन है, framed, framed beam to beam connection का क्वेश्चन दिया गया है। फ्रॉम the following data, निम्नलिखित डाटा है जो दिया गया है यहां पर आपको, यहां तक आपको क्वेश्चन दिया जाएगा, यहां तक आपको क्वेश्चन दिया जाएगा जो ऊपर ऊपर का है। अब उसमें आपको क्या दिया रहता है, उसमें दिया रहता है आपको मेन बीम। मेन बीम आपको दी गई है I S W B five hundred at the rate nine hundred thirty three point nine newton per metre. ठीक है, ऐसे ही आपको सेकेंडरी बीम दी गई है I S M B at the rate two hundred fifty, यहां पर एट द रेट लग गया है, I S M B, I S M B two hundred fifty at the rate three hundred sixty five point nine newton per metre. ठीक है, ऐसे आपको दी जाती है web cleat angles. Web cleats angle आपको ninety into ninety into ten M M का दिया गया है। डाया ऑफ रिवेट आपको दिया गया है ट्वेंटी एम एम का। क्वेश्चन आपको यहां तक दिया जाएगा।
अब इसमें आपको कुछ भी वैल्यूज उन्होंने ओपन नहीं की है, जैसे मेन बीम की आपकी टोटल डेप्थ कितनी होगी, विड्थ ऑफ फ्लैंज कितना होगा, थिकनेस ऑफ फ्लैंज कितना होगा, थिकनेस ऑफ वेब कितना होगा। ये सारी चीजें हमें कहाँ से मिलती है, स्टील टेबल से मिलती है। स्टील टेबल में हमें इनका मान देखना होता है कैसे। देखो जैसे आपको मेन बीम यहाँ पर दी गई है, मेन बीम अब आपको मैं पहले समझा देता हूँ कि मेन बीम कौन सी होती है और सेकेंडरी बीम कौन सी होती है। अब देखो ये आपको यहाँ पर एक आइसोमेट्रिक पिक्चर हमने एक डायग्राम यहाँ पर दिखाया है, इसमें समझिए जो ये बड़े वाली बीम है, जो ये बड़े वाली बीम है ये होती है मेन बीम, और जो इसमें मेन बीम में ये दूसरी बीम जुड़ रही है, दूसरी बीम जुड़ रही है, ये होती है सेकेंडरी बीम। हमेशा बड़ी बीम आपकी मेन बीम होगी, छोटे वाली बीम आपकी सेकेंडरी बीम होगी, ठीक है। और इनको हमने किसकी हेल्प से जोड़ा है, वेब क्लिट की हेल्प से। वेब क्लिट एंगल ये आपका क्या है, ये जो लगी हुई है एंगल यहाँ पर इन्हों जोड़ने के लिए, ये वेब क्लिट एंगल है। और डाया ऑफ रिवेट, देखो ये होल आपको दिख रहे हैं, ये है डाया ऑफ रिवेट, ठीक। तो ये सारी चीजें दी गई है। अब मेन बीम आपको कौन सी दी गई है, जो ये मेन बीम है ये कौन से वाली दी गई है, देखो ये दी गई है आपको I S W B, I मतलब इंडियन स्टैंडर्ड, डब्ल्यू मैंने वाइड फ्लैंज बीम, ठीक है, Indian standard wide flange beam इसकी फुल फॉर्म है। और यहां पर दिया गया है 500, 500 होती है इसकी गहराई। मेन बीम की जो मेन बीम है, जो बीम है ये बीम की गहराई कितनी दी गई है 500। कैसे समझिए, ये आपकी अगर मैं इसको देखूं तो आपका ये आई सेक्शन जैसी दिखाई देगी, ये बीम आपको कैसी दिखाई देगी, आई सेक्शन जैसी दिखाई देगी, ऐसी ऐसी ये आपको आई सेक्शन जैसी आपको बीम दिखाई देगी, ठीक है। बीम आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगी, ये आपकी बीम है, ये आपकी बीम है जो आपको दिखाई दे रही है, ऐसे ऐसे दिखाई दे रही है। तो इसकी जो ये गहराई है, जो ये इसकी डेप्थ है बॉटम फ्लैंज से लेकर टॉप फ्लैंज तक, ये होती है एच, एच आपकी होती है 500। हमेशा जब भी आपको दिया रहेगा I S W या I S M B, उसके आगे वैल्यू लिखी रहेगी 500, 250, तो ये होती है उसकी एच, ये होती है उसकी एच, ठीक है। अब जो बीम होती है, बीम का ये पोर्शन होता है आपका फ्लैंज का, फ्लैंज का, और ये ऊपर का पोर्शन भी क्या होता है आपका फ्लैंज का, ये आपको समझ लेना जरूरी है फ्लैंज। और ये पोर्शन जो होता है बीच का, ये होता है वेब का। फ्लैंज का पोर्शन कौन सा है, ये पोर्शन आपका फ्लैंज का है, ये पोर्शन आपका किसका है, फ्लैंज का। और ऐसे ही ये पोर्शन आपका कौन सा है, फ्लैंज का। और जिसको मैं हैचिंग नहीं कर रहा हूं, ये पोर्शन, ये पोर्शन होता है आपका वेब का। किसी भी बीम में हो, किसी बीम में ये फ्लैंज, ये फ्लैंज, ये वेब। अब देखो आपको ये तो मिल गया, बट आपको यहां पर वैल्यू दे दी गई है 933.9 न्यूटन पर मीटर, यानी कि उसका वेट दे दिया गया है 933.9 न्यूटन का वेट दे दिया गया है। अब ये वैल्यू आपको किसमें देखनी होगी, स्टील टेबल में। स्टील टेबल का जब हम यूज करेंगे, आपकी स्टील टेबल है आई स्टील टेबल I S 800 2007, ठीक है। स्टील टेबल में हम क्या देखेंगे, हम जाएंगे आई सेक्शन पर, जो आई बीम है ना, आई सेक्शन के उस पर जाएंगे टेबल नंबर फोर में। तो आई सेक्शन में जब हम जाएंगे तो वहां पर देखेंगे I S W B, I S W B देखेंगे, उसमें हम देखेंगे वहां पर बीम की depth, total depth of beam पाँच पाँच सौ, उसका वेट देखेंगे नौ सौ तैंतीस पॉइंट नाइन न्यूटन इतना, ठीक है, ये पर मीटर में होता है, तो नाइन न्यूटन पर मीटर ये होगा। ये वैल्यू देखने के बाद अब आपको सारी डिटेल आगे मिलेगी लिखी हुई, ठीक है। जैसे ये तो होती है इसी के same. Total depth of beam कितनी आ जाएगी 500। आप जब देखोगे स्टील टेबल, हम आपको पूरी सिखाएंगे प्रॉपर रूप से देखनी कि कैसे स्टील टेबल में वैल्यूज देखी जाती है, ठीक है। उसके बाद आप क्या देखेंगे, width of flange, width of flange होता है बी। विड्थ ऑफ फ्लैंज कौन सा होता है, ये यहां से लेके यहां तक की इसकी चौड़ाई, फ्लैंज की चौड़ाई बी। बी कितना आएगा 250। ये मेन बीम के लिए हम बात कर रहे हैं। ऐसे ही thickness of flange, thickness of flange को हम टी एफ से डिनोट करते हैं। थिकनेस ऑफ फ्लैंज क्या होती है, ये इसकी मोटाई, ये इसकी फ्लैंज की मोटाई, थिकनेस ऑफ फ्लैंज, इसको हम टी एफ से डिनोट करते हैं। ये मेन बीम के लिए कितना है 14.7 mm। ये सारी वैल्यू हमने कहां से ली है, स्टील टेबल से। ये सारी वैल्यू हमने कहां से ली है, स्टील टेबल से। अब thickness of web, thickness of web को हम टी डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, यानी कि थिकनेस ऑफ वेब इसकी मोटाई, इसको हम टी डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। ये हमारे पास है 9.9 mm आया। और ये सारी वैल्यू ऐसे ही नहीं कि हमने अपनी मर्जी से ले ली, नहीं, ये सारी वैल्यू हमने स्टील टेबल से ली है। स्टील टेबल में हम आपको दिखाएंगे कि, कि कहां से ये वैल्यू हमने पुटअप की है, ठीक है। ऐसे ही हम बात कर लेते हैं अब सेकेंडरी बीम की। सेकेंडरी बीम आपकी है Indian standard medium beam, Indian standard medium beam 250। ये 250 होता है तो ये क्या हो जाएगा इसका एच, ये इसका सेकेंडरी बीम का क्या हो जाएगा एच, एच दो सौ पचास एम एम, ठीक है। Width of flange, width of flange secondary beam की ये ये विड्थ ऑफ फ्लैंज कितनी हो जाएगी बी, बी कितना दिया है इसका आपका 125 mm, 125। Thickness of flange, thickness of flange यानी कि टी एफ, टी एफ कितना आ जाए दिया है 12.5 mm, ये हमारी वैल्यू आई निकाली हमने। और T W thickness of web हमने कितना 6.9 mm आया है, ठीक है। तो ये सारी वैल्यू हमने कहां से ली है, स्टील टेबल I S आठ सौ दो हजार सात से। अब इसके बाद ये वैल्यू निकालने के बाद अब आपको ड्राइंग बनानी होगी। अब हम क्या करेंगे, इसकी ड्राइंग बनाएंगे, ठीक है। तो मैं इसको रब कर देता हूं, मैं इसको यहां से रब कर देता हूं। और रब करने के बाद पहला काम आपका होता है स्केल एज्यूम करने का। पहला काम आपका क्या होता है, स्केल एज्यूम करने का। किसका, स्केल को एज्यूम करने का। अब हम स्केल एज्यूम करेंगे, स्केल एज्यूम करेंगे, यहां पर स्केल एज्यूम करेंगे। मैं स्केल ले लेता हूं वन रेशियो फाइव की, वन रेशियो फाइव की मैंने स्केल ली, ठीक है। अब देखो यहां पर मैंने एक चीज आपकी अभी मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यहां पर मैंने लिखा है framed beam to beam connection. अब framed beam to beam connection क्या होता है वो समझिए। फ्रेम्ड बीम टू, क्योंकि आपके जो बीम टू बीम कनेक्शन होते हैं दो होते हैं, एक तो होता है आपका फ्रेम्ड, फ्रेम्ड बीम कनेक्शन और एक होता है आपका सीटेड, Seated beam connection. अब framed Beam connection आपको कैसा पता लगेगा कि सर ये framed Beam connection है, ये भी बात सोचने की है। तो आप कैसे बताएंगे ये framed Beam connection है? देखो, जब मेन Beam के वेब को सेकेंडरी Beam के वेब के साथ, ठीक है, ये मेन Beam का वेब है और ये सेकेंडरी Beam का वेब है, दोनों को वेब क्लिट एंगल की हेल्प से जोड़ते हैं, दोनों को वेब क्लिट एंगल। देखो ये मेन Beam का वेब है और ये सेकेंडरी Beam का वेब है। जब सेकेंडरी Beam और मेन Beam के वेब को वेब क्लिट एंगल की हेल्प से हम जोड़ते हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है, framed Beam connection कहलाता है। क्या कहलाएगा? Framed Beam. और सीटेड में क्या आ जाएगा, हम सीट एंगल की हेल्प यूज करते हैं, कहां? नीचे फ्लैंज पर, सेकेंडरी Beam के फ्लैंज के साथ, ठीक है। वो जब हम आपको सीट एंगल समझाएंगे वहां समझेंगे। तो ध्यान रखना, framed Beam connection कैसा होता है, जब मेन Beam के वेब और सेकेंडरी Beam के वेब को दोनों को हमने वेब क्लिट एंगल की हेल्प से जोड़ा है तो वो हमारा क्या कहलाएगा, framed Beam connection. तो चलिए ये मेरे को आपको बताना था। अब हम यहां पर ले लेते हैं स्केल। स्केल लेने के बाद हम मेन Beam को देखते हैं। हमें सबसे पहले बनाना है फ्रंट व्यू। फ्रंट व्यू बनाते हुए मैं इसको वेल इसको इधर से देखूंगा, किधर से? फ्रंट से देखूंगा। अब फ्रंट से देखने पर मुझे देखो क्या दिखाई दे रहा है। फ्रंट से देखने पर मुझे क्या दिखाई दे रहा है, इसकी चौड़ाई, किसकी, आपकी मेन Beam का जो फ्लैंज है उसकी चौड़ाई दिखाई दे रही है और उसकी टोटल गहराई दिखाई दे रही है और वेब दिखाई दे रही है। देखो यानी कि जो ये आपको आई दिखाई दे रहा है ना हैचिंग वाला, ये आपको दिखाई देगा फ्रंट से। फ्रंट से देखने पर मेन Beam का ये दिखाई देगा, ये नहीं दिखाई देने की आपको कभी भी उसका ऊपर का फ्लैट एरिया नहीं दिखाई देने का, उसकी लंबाई और चौड़ाई दिखाई देती है फ्रंट व्यू से देखने पर। ध्यान देना, अगर आप फर्स्ट ईयर में पढ़े हो तो आपको पता होगा कि फ्रंट व्यू से देखने पर हमें क्या दिखाई देता है, ठीक है। तो ये आपको ये हैचिंग वाला जो ये हैचिंग हुई है ये आई दिखाई देगा। और साइड साइड में आपको सेकेंडरी Beam की, सेकेंडरी Beam का ये, ये जो पोर्शन है वेब का ये दिखाई देगा और ये फ्लैंज की ये मोटाई दिखाई देगी और ऊपर फ्लैंज की मोटाई दिखाई देगी। और इस साइड की आपको वेब क्लिट एंगल दिखाई देगा जिसमें दो रिवेट ऐसे लगी हुई है, ठीक है। तो अब हम बनाएंगे, सबसे पहले हम देखेंगे इसकी एच, किसकी, मेन Beam की एच कितनी है, 500। एच कितना है इसका, 500। और इस 500 को मैंने डिवाइड किया स्केल से, स्केल मैंने मानी है 5 यानी कि 5, और 5 से मैंने जब इसको डिवाइड किया तो मेरे पास आया 100 एम एम। 100 एम एम को मैं बोल सकता हूँ 10 सेंटीमीटर। 100 एम एम को मैं कितना बोल सकता हूँ, 10 सेंटीमीटर। साथ ही मैं इसकी विड्थ भी ले लेता हूँ, फ्लैंज की विड्थ, विड्थ कितनी है, बी, बी है इसका मेन Beam का 250 एम एम डिवाइडेड बाई 5। मैंने इसको डिवाइड किया तो मेरे पास आ गया पंजे पंजे पच्चीस, फिफ्टी एम एम। फिफ्टी एम एम को मैं बोल सकता हूँ 5 सेंटीमीटर। तो ये वैल्यूज आ गई। अब ये वैल्यूज आने के बाद अब हमारा काम क्या शुरू हो जाता है, ये सबसे पहले देखो क्वेश्चन को शुरू करते हैं। क्वेश्चन को जब आप शुरू करते हैं तो आपको एक सेंटर लाइन ड्रॉ करनी है। देखो ये आपकी मिनी ड्राफ्टर, मिनी ड्राफ्टर को आपको अपनी ड्राइंग शीट के अकॉर्डिंग सेट कर लेना है। जैसे मैं इस बोर्ड को ही अपनी ड्राइंग शीट मानता हूं और इसको मिनी ड्राफ्टर को सेट कर लेता हूं। सेट करने के बाद यहां पर आइए, मैं एक सेंटर लाइन ड्रॉ करता हूं। देखो आपको लाइट सेंटर लाइन ड्रॉ करनी है क्योंकि हमें इसे रब भी करना है।
एक लाइट सेंटर लाइन ड्रॉ करनी है क्योंकि मुझे ये रब भी करनी है। ये सेंटर लाइन लेने के बाद मुझे विड्थ ले लेनी है। विड्थ मेरी पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर को इस सेंटर लाइन के हाफ इधर और हाफ इधर, पाँच सेंटीमीटर का हाफ कितना होगा two point five, two point five इस सेंटर लाइन से इधर और 2.5 इस सेंटर लाइन से इधर। तो मैंने ऐसे ही किया, 2.5 तो मैंने लिया इस सेंटर लाइन के इस साइड और 2.5 लिया मैंने इस सेंटर लाइन के इस साइड। इतना काम हो गया हमारा, कोई कंफ्यूजन। अब मैं बॉटम से लेकर टॉप तक की, बॉटम से लेकर टॉप तक की एच कितनी होती है, 10 सेंटीमीटर आई है स्केल में कन्वर्ट करने के बाद। अब 10 का 10 का 10 मैं ऊपर उठाऊंगा, भाई 10 का 10 ऊपर उठाऊंगा, हाइट तो वही होगी, हाइट तो सेंटर लाइन के ऊपर लेनी है, तो मैंने ऊपर लिया 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर, ठीक है। तो 10 सेंटीमीटर मैं थोड़ा आपको बड़ा करके दिखा रहा हूं जिससे कि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो मैंने यहां तक की, ये देखो यहां तक की वैल्यू मेरी 10 सेंटीमीटर है। अब ये वैल्यू 10 सेंटीमीटर आ गई, इसको मैंने रब किया। अब मैंने क्या किया, 2.5 सेंटीमीटर मैंने इस साइड लिया और 2.5 सेंटीमीटर मैंने इस साइड लिया, ये हो गया। अब मैं क्या कर सकता हूँ, ये जो है देखो मैं छोटी सी सेंटर लाइन छोड़ूंगा नीचे भी और ऊपर भी, कि मुझे यहां से कोई प्रॉब्लम ना हो। ये ये वर्क हो गया। अब मैं देखूंगा इसकी थिकनेस, इसकी फ्लैंज की थिकनेस और फ्लैंज की थिकनेस, ये फ्लैंज है ना नीचे और ऊपर फ्लैंज की थिकनेस देखूंगा। फ्लैंज की थिकनेस है मेरे पास टी एफ, टी एफ है fourteen point, fourteen point seven मेरे पास फ्लैंज की थिकनेस है, और इसको डिवाइड कर दूंगा मैं एस से, टी एफ है इजकल टू, तो मैंने इसको डिवाइड किया स्केल से, तो मैं मैंने किया fourteen point seven divided by five is equal to value मेरे पास आई, is equal to value, sorry value मेरे पास आई 2.94 mm। अब अगर मैं 2.94 को मैं लिख दूं यहाँ पर 3 mm तो कोई प्रॉब्लम, एक दो mm का हम ले सकते हैं पॉइंटों में। तो मैंने 3 mm की थिकनेस ली, 3 mm की क्या ली मैंने थिकनेस। अब तो 3 mm मैंने लिया बेटा यहाँ पर, 3 mm मैंने यहाँ पर लिया और ये मैंने 3 mm दिखाया। देखो सेंटर के पास मैं कुछ वैल्यू छोड़ दूंगा, कुछ स्पेस छोड़ दूंगा। 3 mm मैंने यहाँ पर छोड़ा और इसको ऐसे मैंने कर दिया और इधर से इसको ऐसे कर दिया, ठीक है, ऐसे कर दे दीजिए इसको। ऐसे ही 3 mm मैंने यहाँ पर लिया, 3 mm की वैल्यूज मैंने यहाँ पर ली। सेंटर के पास आके मैंने स्पेसिंग छोड़ दी क्योंकि मुझे वेब के लिए एंगल भी यहाँ पर बीच में क्या बनाना है, वेब थिकनेस ऑफ वेब दिखानी है। ये वर्क हो गया। ये वर्क होने के बाद अब हमें देखनी है थिकनेस ऑफ वेब कितनी है। यहाँ तो कोई प्रॉब्लम, अब मुझे देखना है टी डब्ल्यू। टी डब्ल्यू है मेरे पास 9.9 mm। इसको मैंने डिवाइड किया स्केल से, इसको मैंने स्केल से डिवाइड किया तो मैं 9.9 mm को डिवाइड कर देता हूँ। 9.9 divided by 5 is equal to मेरे पास कितना आ जाता है, ये मेरे पास वैल्यू आई 1.98 mm की। 1.98 mm का मतलब मैं इसको 2 mm लिख सकता हूँ, मैं इसको 2 mm लिख सकता हूँ। 2 mm यानी कि सेंटर लाइन से, जो सेंटर लाइन का ये पॉइंट दिया है, सेंटर लाइन का जो मैंने पॉइंट दिया है, 1 mm मैंने इस साइड लिया और 1 mm इस साइड लिया, और मैंने क्या बनाया यहां पर, ये मैंने थिकनेस ऑफ वेब दिखाई, थिकनेस ऑफ वेब मैंने यहां पर दिखाई, थिकनेस ऑफ वेब मैंने यहां पर ऐसे दिखाई। अब देखो आपको फ्रंट से देखने पर आई ऐसे दिखाई दी मेन बीम की, फ्रंट से देखने पर आई ऐसे दिखाई आपको मेन बीम की। अब आपको सेकेंडरी बीम कैसे दिखाई दे रही है, सेकेंडरी बीम की आपको थिकनेस, थिकनेस ऑफ फ्लैंज दिखाई दे रहा है, नीचे का भी ऊपर का भी थिकनेस ऑफ फ्लैंज और बीच का वेब दिखाई दे रहा है। और ये, ये कहां पर लगी है, ये मेन बीम के सेंटर से लगी है, इस साइड में सेंटर, वेब के साथ सेंटर में। और तो ये आपकी 10 सेंटीमीटर थी, तो 10 सेंटीमीटर का मैंने क्या किया, 10 सेंटीमीटर का मैंने यहां पर बेटा हाफ किया 5 सेंटीमीटर, और 5 सेंटीमीटर से मैं एक सेंटर लाइन ऐसे ड्रॉ कर देता हूँ। एक सेंटर लाइन मैंने ऐसे ड्रॉ की, कोई प्रॉब्लम, क्योंकि मुझे बीच में दिखानी है, मुझे क्या दिखानी है, बीच में दिखानी है, क्या ये इस साइड की सेकेंडरी बीम को बीच में दिखानी है, तो बीच में दिखाने के लिए मैंने ये किया। अब देखो इसकी एच कितनी है, इसकी एच सेकेंडरी बीम का एच, सेकेंडरी बीम का एच है 250, सेकेंडरी बीम का एच है 250 डिवाइडेड बाई 5, पंजे पंजे 25, 50 एम एम आपके पास आया। 50 एम एम को आप बोल सकते हो 5 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर। अब आपको इस सेंटर लाइन से, सेंटर लाइन से पाँच से, अ, कितना 2.5 सेंटीमीटर ऊपर और 2.5 सेंटीमीटर नीचे लेना है, और इसको लेकर आइए ऐसे ही यहाँ पर, इसको ऐसे लेकर आइए और इधर से भी इसको ऐसे लेकर, देखो मैं इसके साथ इसको मिला नहीं रहा हूँ, मैं इसके साथ इसको मिला नहीं रहा हूँ। देखो मैं यहाँ पर इसको कर देता हूँ जरा रफ, इधर से आगे से मैं इसको रफ कर देता हूँ, आगे से मैं इसको रफ कर देता हूँ। और क्या किया मैंने यहाँ पर इसको जिगजैग फॉर्म में मैंने कट किया, जिगजैग फॉर्म में इसको मैंने कट किया, यहाँ पर जिगजैग फॉर्म में इसको। देखो मैं ये स्पेसिंग क्यों छोड़ रहा हूँ, स्पेसिंग छोड़ते हैं जब हम सेकेंडरी बीम को मेन बीम के साथ कनेक्ट करते हैं तो बीच में हम स्पेस छोड़ते हैं, ठीक है, स्पेस छोड़ते हैं, स्पेस छोड़ते हैं यानी कि क्लियरेंस छोड़ते हैं। क्या छोड़ते हैं, क्लियरेंस। और क्लियरेंस हम 8 से 10 एम एम ले लेते हैं, तो मैं 8 एम एम का क्लियरेंस ले लूँ। कितना ले रहा हूं मैं, 8 एम एम का क्लियरेंस। तो 8 एम एम को, 8 एम एम को मैं स्केल से डिवाइड करूंगा, आठ कम आठ बचा कितना, तो 1.6 एम एम आ जाएगा। 1.6 एम एम का मैंने क्लियरेंस यहां पर छोड़ा, कितना, 1.6 एम एम का क्लियरेंस। तो ये मैं इसको ऐसे मिला दूं, 1.6 एम एम का मैंने क्लियरेंस यहां पर छोड़ा और इसको मैंने ऐसे मिलाया, ठीक है। ये कोई कंफ्यूजन तो नहीं है ना क्लियरेंस, क्योंकि हम बीच में स्पेस छोड़ रहे हैं कि बिल्कुल ऐसे सटा के नहीं, कि यहां पर इसको मैं बिल्कुल ऐसे सटा के नहीं लिख रहा हूं, मैं इसमें बीच में स्पेस छोड़ रहा हूं, कुछ गैप छोड़ रहा हूं। ये हो गया। अब यहां तक होने के बाद अब मुझे लगानी है इसमें वेब क्लिट एंगल। अब देखते हैं हम वेब क्लिट एंगल कैसे लगाएंगे। सो, सॉरी, अभी इसकी मैं पूरी तो कंप्लीट कर दूं, थिकनेस दिखा देते हैं। थिकनेस, फ्लैंज की थिकनेस और ऊपर के फ्लैंज की थिकनेस। देखो टी एफ, सेकेंडरी बीम का टी एफ कितना है, टी एफ कितना है 12.5 एम एम का, और 12.5 एम एम को मैंने डिवाइड किया स्केल से, 12.5 डिवाइडेड बाई 5 इजकल टू मेरे पास वैल्यू आई 2.5 एम एम, 2.5 एम एम।
तो मैं दिखा सकता हूँ 2.5 mm, तो 2.5 mm मैंने दिखाया है यहाँ पर 2.5 mm, तो 2.5 mm की ये आपको फ्लैंज की थिकनेस, ये फ्लैंज की थिकनेस, ये मोटाई दिखाई दे रही है ऊपर की, और नीचे की भी ऐसे ही आपको 2.5 mm दिखाई दे रही है। 2.5 mm फ्लैंज की थिकनेस ये दिखाई दे रही है। तो ये दिखाई दिया आपको पोर्शन किसका, सेकेंडरी Beam का। भाई सेकेंडरी Beam का ये तो फ्लैंज की थिकनेस ये दिखाई दे रही है, फ्लैंज की थिकनेस ये दिखाई दे रही है, और ये बीच का पोर्शन, ये आपको ये जो बीच का पोर्शन है ये वेब दिखाई दे रहा है, ये वाला, ये वाला वेब दिखाई दे रहा है, ठीक है, जो किसके साथ कनेक्ट है, किसके, मेन Beam के वेब के साथ कनेक्ट है। मेन Beam का वेब ये है, इसके साथ कनेक्ट किया। अब ये दोनों जोड़ हम किस तरह है, वेब क्लिट एंगल से, किसकी हेल्प से, वेब क्लिट एंगल से। तो मैं इसको रब कर दूं, क्लियरेंस हमने छोड़ दिया है, 8 mm का क्लियरेंस हमने छोड़ दिया है, ठीक है, वो आपको हर एक क्वेश्चन में छोड़ना है ऐसे ही। अब हमें बनानी है यहां पर वेब क्लिट एंगल। क्या बनानी है, वेब क्लिट एंगल्स। अब वेब क्लिट एंगल का जो साइज है आपके पास I S A 90 into ninety into ten M M, यानी कि आपके पास ये एंगल है, आपके पास ये एंगल है जो कि कितनी है, 90 एम एम इसका बी और 90 एम एम इसका ए, ठीक है, इक्वल एंगल है ये 90 इंटू नाइन्टी, और थिकनेस इसकी कितनी है, थिकनेस इसकी कितनी है 10 एम एम। ये तो हो गया ये। अब आप जब इसको लगाएंगे तो ये कितनी लंबी काटनी है, ठीक है, ये तो ऐसे लग गई इधर से और इधर, तो ये लम, ये नहीं आपको पता है, ये हाइट नहीं पता है आपको, तो ये हम कैसे निकालते हैं देखो, यानी कि अगर मैं इसको लगाऊंगा, अगर मैं इसको ऐसा फिट करूं तो हम क्या करते हैं बेटा, हम क्या करते हैं यहाँ पर जब हम इसको ऐसा लगाएंगे, ऐसे इसको लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है, तो हमें ये पोर्शन चाहिए होता है जिसमें हम क्या लगा रहे हैं, रिवेट्स लगा रहे हैं। ये लंबाई चाहिए होती है, ये वाली, ये वाली लंबाई चाहिए होती है कि ये कितनी है। और ये हम कैसे निकालते हैं देखो, ये हम कैसे निकालते हैं, ये इनके बीच की हमें पिच पता हो, पिच, और ये हमें क्या पता हो इधर से और इधर तक की एंड या एज, एज डिस्टेंस, ये हमें ई पता हो, ये हमें ई पता हो। अगर दोनों साइड की मुझे ई कॉर्नरों की ई पता है और दोनों रिवेटों के बीच की पिच पता है, तो मैं ये निकाल सकता हूँ, ये हाइट, ये हाइट निकाल सकता हूँ, क्योंकि ये तो मुझे पता है, ये भी 90 है और ये भी 90 है, ये नहीं पता है, तो ये कैसे निकलेगी। अब इसमें हमने दो रिवेट लगाई तो दो रिवेटों के बीच की पिच होगी और साइड की हमें ई पता होगी, ई मतलब एज डिस्टेंस और एंड डिस्टेंस, ठीक है, तो ये पता होगी। अगर हमें ये कंफर्म हो गई तो हम यहाँ पर ये निकाल सकते हैं इसका एल, कि कितनी लंबी हमें एंगल काटनी है, कितनी लंबी हमें एंगल काटनी है, तो ये पता होगी। तो हम क्या निकालते हैं, पिच निकालते हैं और ई निकालते हैं, और हमें क्या पता लग जाएगी इस एंगल की कितनी लंबी एंगल काट के हमें यहाँ पर लगानी है जोड़ने के लिए, क्योंकि हमें 90 ये पता है, ये पता है, बट ये नहीं पता। तो ये कैसे निकलेगी, पिच और एज डिस्टेंस से निकलेगी। अब हम यहाँ पर पिच और एज डिस्टेंस निकाल लेते हैं। मैं इसको कर देता हूँ रफ। अब देखो मैं कितनी वेब के लिए जितनी इसमें दिखा रही हूँ उतनी लगा देते हैं हम, हम दो ही लगा देते हैं, हम कितनी दो ही लगा देते हैं। तो मुझे सबसे पहले चाहिए पिच डिस्टेंस, मुझे क्या चाहिए पिच। पिच निकालने के लिए फॉर्मूला समझिए, ये स्टील टेबल्स की वैल्यू है जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। अगर आपने वीडियो भी नहीं देखी तो इसमें आपकी जो मैं वीडियो डाला हूँ इसमें पहली जो वीडियो है उनको देखिए, वॉच कीजिए, वहाँ पर आपको पता लग जाएगा पिच डिस्टेंस, एज डिस्टेंस और एंड डिस्टेंस कैसे निकालते हैं हम, ठीक है। तो मैं ले लेता हूँ पिच मिनिमम। पिच मिनिमम का जो फॉर्मूला होता है, पिच मिनिमम का फॉर्मूला होता है two point five into D. Pitch minimum का जो फॉर्मूला होता है हमारा 2.5 इंटू डी होता है। डी होता है यहाँ पर डाया ऑफ रिवेट या डाया ऑफ बोल्ट। तो 2.5, 2.5 मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई 20, तो मेरे पास कितना आया 50 एम एम आ गया पिच मिनिमम। और मुझे क्या चाहिए pitch maximum. Pitch maximum, pitch maximum का जो मेरा यहाँ पर टेंशन, देखो ये हमारी जो बीम है ये टेंशन में है, कंप्रेशन में होती तो मैं क्या लेता ट्वेल्व टी या 200 M M whichever is less. अगर मेरी टेंशन में है तो मैं क्या लेता हूँ, टेंशन में है तो मैं क्या लेता हूँ सिक्सटीन टी या 200 M M whichever is less. तो सिक्सटीन टी मिनिमम, यहाँ पर मैं टी मिनिमम लूंगा तो टी मिनिमम मेरा देखो तीनों में thickness of flange, thickness of web, thickness of flange, thickness of web में सबसे कम कौन सा है 6.9, तो यहाँ पर मैं 6.9 ले लूँ। तो ये मैंने क्या लिया है, टी मिनिमम लिया है 6.9 इजकल टू, जब मैंने इसकी मल्टीप्लाई की 16 में कीजिए sixteen point six point nine equal to value मेरे पास आई एक सौ दस पॉइंट फोर एम एम। तो यहाँ पर मैं पिच निकाल सकता हूँ, दोनों के बीच की वैल्यू ले लूँ, दोनों के बीच की वैल्यू मतलब पिच मिनिमम और पी मुझे निकालनी है और pitch maximum. Pitch minimum 50 ये मुझे चाहिए और ये मेरे पास एक सौ दस पॉइंट फोर आया, तो इनके बीच की मैं 60 ले लूँ, तो यहाँ पर मैं पिच निकाल सकता हूँ सिक्सटी, सिक्सटी एम एम ले सकता हूँ, सिक्सटी एम एम ले ली। मुझे चाहिए अब एज डिस्टेंस, एज या एंड डिस्टेंस, ठीक है। तो इसके लिए फॉर्मूला होता है एज मिनिमम, एज मिनिमम होता है 1.5 dia of hole. Dia of hole क्या होता है, ये सारी वैल्यू मैंने बता रखी है, वीडियोस देखिए सही तरीके से। तो डाया ऑफ होल होता है हमारा dia plus, dia plus clearance, clearance क्यों जो हम होल करेंगे इसमें, क्लियरेंस। क्लियरेंस ये वाला क्लियरेंस नहीं लेना आपको, वो जब जिसमें जो होल आप एक्स्ट्रा करते हो कोई बोल्ट डालने के लिए या रिवेट डालने के लिए, वो क्लियरेंस, तो वो हमारा टू होगा। तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी प्लस टू, तो बाईस हो गया। तो यहाँ पर रख सकते हैं one point five multiply twenty two, इसकी हम करेंगे तो थर्टी थ्री एम एम आ जाएगा। जब हम वन पॉइंट फाइव की ट्वेंटी टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी थ्री आ जाएगा। अब मैं निकाल सकता हूँ ई मैक्सिमम। ई मैक्सिमम होता है मेरे पास twelve multiply T minimum multiply epsilon. तो ट्वेल्व मल्टीप्लाई टी मिनिमम कितना है सिक्स पॉइंट नाइन, एप्साइलम हमारा एक होता है। एप्साइलम क्या होता है under root under root two hundred fifty upon F Y. F Y क्या है यील्ड स्ट्रेस, यील्ड स्ट्रेस आपकी टू हंड्रेड फिफ्टी तो एक आ जाता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने समझा रखी है। तो यहाँ पर इसको निकालिए तो ट्वेल्व टी, टी मिनिमम मेरे पास कितना है सिक्स पॉइंट नाइन मल्टीप्लाई वन, तो निकालना तो मैंने twelve multiply six point nine equal to किया तो मेरे पास आया eighty two point eight M M का, eighty two point eight M M का। तो यहाँ पर मैं एज निकाल सकता हूँ ई मिनिमम और ई और ई मैक्सिमम। तो यहाँ पर मेरे पास कितना है थर्टी थ्री एम एम मेरे पास ये आई, ये वैल्यू मुझे चाहिए, और ये मेरे पास कितना है एट्टी टू पॉइंट एट, और तो ये मैं कितनी ले सकता हूँ, ये ले सकता हूँ मैं फोर्टी ले सकता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास कितनी आई फोर्टी एम एम, फोर्टी एम एम आया। तो मेरे पास पिच डिस्टेंस सिक्सटी एम एम हमने ले ली, एज डिस्टेंस हमने फोर्टी ले ली। तो अब हम लेंथ कितनी मिली वो देखते हैं। तो मैं इसको रब कर दूं, मैं इसको रब कर देता हूं और यहां पर देखते हैं आगे क्वेश्चन को, आगे देखते हैं। देखो जो हमने वेब क्लिट एंगल की प्लेट ली है, वेब क्लिट एंगल की ये प्लेट ली है, इसमें एक रिवेट यहां लगाया, एक रिवेट यहां लगाया, तो इन दोनों के बीच की पिच मैं कितनी ले रहा हूं सिक्सटी, ठीक है। अब मैं एज डिस्टेंस इधर से ले रहा हूं, ये कितनी ली मैंने चालीस, और इधर की ले रहा हूं, ये कितनी ली मैंने चालीस, तो टोटल कितनी हो गई एक सौ चालीस। तो मेरे पास ये कितना आया एक सौ चालीस आया, एक सौ चालीस, और ये मेरे पास ऑलरेडी दी गई है नाइन्टी एम एम। अब हम आराम से निकाल सकते हैं, अब हम आराम से यहां पर क्या वेब क्लिट एंगल लगा सकते हैं। क्या लगा सकते हैं, ये वैल्यू हमें चाहिए थी, ये वैल्यू हमें चाहिए थी, ये हमें नहीं पता थी, हमें ये थी ये तो पता थी, ये नहीं पता थी। अब डिवाइड कर लो, नब्बे को मैंने डिवाइड किया फाइव से, कितना आया अट्ठारह पंजे नब्बे, ठीक है। ऐसे ही एक सौ चालीस को मैंने डिवाइड किया फाइव से, तो डिवाइड कर लो बेटे, क्या आएगा बत्तीस आएगा, कितना आएगा, कितना है आपका एक सौ चालीस divided by five is equal to अट्ठाईस आएगा, सॉरी अट्ठाईस एम एम।
अट्ठाईस एम एम आया, यानी कि अट्ठारह एम एम का मतलब हो जाएगा 1.8 सेंटीमीटर और 28 एम एम का मतलब हो जाएगा 2.8 सेंटीमीटर। ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, ये हो गई ये, यानी कि ये वैल्यू वैल्यू ये वाली वैल्यू, तो 1.8 1.8 सेंटीमीटर आप चले आगे की ओर 1.8 सेंटीमीटर, तो 1.8 सेंटीमीटर पर मैंने पॉइंट मार्क किया, जो एक्स्ट्रा है उसको रब किया। अब कितना चलना है आपको, 2.8 सेंटीमीटर। 2.8 सेंटीमीटर का हाफ कितना होगा, 1.4। इस सेंटर लाइन से 1.4 ऊपर और 1.4 नीचे, कितना, इस सेंटर लाइन से 1.4 ऊपर आप चले, कितना चले, 1.4 ऊपर चले और 1.4 आप नीचे चले। ठीक है, और आपको ये मिल गई यहाँ पर web cleat angle, web cleat angle. अब ये बीच का पोर्शन है, मैं इसको रब कर सकता हूँ, ये बीच का पोर्शन है, इसको मैं रब कर सकता हूँ। ठीक है, अब इसको यहाँ पर मिला सकते हैं आप, इसको यहाँ पर मिला सकते हैं क्योंकि वो थिकनेस आपको दिखाई देगी इसकी, ये साइड की ना 10 एम एम दिखाई देगी, 10 एम एम, ये 10 एम एम, तो इसको आप यहाँ मिला सकते हो क्योंकि ये थिकनेस, ये आपको क्लियरेंस में ना ये इधर की 10 एम एम भी दिखाई देगी, तो वो आगे आप इसको ऐसे लेके जा सकते हो। अब इसमें आपको लगानी है रिवेट्स, इसमें आपको लगानी है रिवेट्स। एज डिस्टेंस और एंड डिस्टेंस में इक्वल ले लेता हूँ, इतनी मेरी एंड डिस्टेंस है, इतनी मेरी एज डिस्टेंस है, तो मेरी 40 है, 40 को मैंने डिवाइड किया 5 से, पाँच अट्ठे चालीस, एट एम एम आया, और मेरे पास 60 है डिवाइडेड बाई 5 पिच के बीच की, तो कितना बारह पंजे साठ, तो ये आया। तो मैं ले लेता हूँ एज डिस्टेंस एंड डिस्टेंस एक ही है, तो यहाँ से मैंने लिया एट एम एम, कितना लिया एट एम एम, तो एट एम एम पर मैंने ये पॉइंट मार्क किया, तो मैं इधर ऐसे दिखा देता हूँ डॉटेड, और इधर भी मैंने एट एम एम लिया और पॉइंट मार्क किया, और इधर भी मैं ऐसे बना देता हूँ। ठीक है, मैं इसको ऊपर भी लेकर जाता हूँ ऐसे ही। ठीक, तो ये मेरे पास एक तो रिवेट ये आ गई बेटे। ठीक है, मैं इसको इधर से रब कर दूं, इधर से रब कर दूं, ऐसे कर दूं, ऐसे कर दूं। अब ऊपर से भी मैंने कितना लिया, एट एम एम लिया, एट एम एम लेकर मैंने ये पॉइंट लगाया और यहाँ पर ये रिवेट दिखाई, और तो एक रिवेट मैं ये दिखा देता हूँ, एक रिवेट मैं ये दिखा देता हूँ। अब देखो इन ये मेरी रिवेट बन गई, यहां पर ये मेरी एंड डिस्टेंस ई चालीस, ये मेरी पिच डिस्टेंस, आप नापोगे ना तो इक्वली आएगी ये पिच डिस्टेंस 1.2 यानी कि 60 एम एम, और ये आपके पास 40, ये आपके पास 40। अब इसकी वैल्यू लिख दो क्योंकि ये आपका क्या कंप्लीट हो गया, ये आपका फ्रंट व्यू कंप्लीट हो गया। क्या कंप्लीट किया आपने, ये front view, front view, front view आपका कंप्लीट। तो आप यहां पर इसकी सारी वैल्यूज लिख दीजिए। सारी वैल्यूज का मतलब मेन बीम, ये मेन बीम है, मेन बीम की बी कितनी है आपकी, मेन बीम की बी कितनी है आपकी, मेन बीम की बी है आपकी 250। तो लिखो यहां पर, कुछ भी नहीं छोड़ना आपको, B is equal to 250 और एच कितना है, एच कितना है मेन Beam का, एच कितना है मेन Beam का, 500, 500 आपका एच है। मेन Beam का एच कितना है, 500, 500 आपका मेन Beam का एच। एच कितना है मेन Beam का, एच है मेन Beam का 500, 500 मेन Beam का एच, यानी कि डेप्थ हो गई इसकी, ठीक है। अब इसकी थिकनेस देख लेते हैं फ्लैंज की। फ्लैंज की थिकनेस मैं टी एफ यहां दिखा सकता हूं, टी एफ मैं यहां पर दिखा सकता हूं, T F, T F thickness of flange, thickness of flange कितनी है आपकी, 14.7, 14.7। तो आप यहां पर दिखा दीजिए ऐसे, तो ये है मेरा 14.7, 14.7। थिकनेस ऑफ वेब मैं शो कर सकता हूं, ये है आपका T W, T W, T W thickness of web कितनी है, T W thickness of web है 9.9 एम एम, 9.9 एम एम, ठीक है। मैं देखो एम एम लिख नहीं रहा हूं, मैं लिख, मैं नीचे लिख दूंगा ऑल डायमेंशन इन एम एम। ये हो गया, क्लियर है। तो अब मेरी ये क्या थी, ये है मेरी मेन Beam, यहां पर आप लिख सकते हो main beam, main beam, main beam है आपकी I S W B 500 at the rate nine hundred thirty three point thirty three point nine newton per metre हो गया। अब ऐसे ही आप सेकेंडरी Beam, ये आपकी सेकेंडरी Beam है, सेकेंडरी Beam की आपके पास एच है, यानी कि इसकी एच है कितनी, 250, 250 इसकी एच है, तो एच शो करो, एच 250, और इसकी थिकनेस टी डब्ल्यू कितनी है, टी डब्ल्यू कितनी है, thickness of web, thickness of flange कितना है, sorry T F, T F, sorry T F है, टी एफ है thickness of flange, thickness of flange कितनी है इसकी, twelve point, twelve point five M M, ठीक है। और ये आपकी क्या है, ये है आपकी web cleat angle, web cleat angle, ये आपकी वेब क्लीट एंगल है। और ये जो बीच में आपने यहां पर छोड़ा है, ये बीच में आपने छोड़ा है, तो आप इसको मेंशन कीजिए, इसको आप दिखाइए कि भाई मैं क्लियरेंस भी छोड़ा है, ये क्लियरेंस भी छोड़ा है, ये कितना है आपका, यहां पर मैं शो कर देता हूं ऐसा करके, क्लियरेंस, क्लियरेंस हमने लिया है एट एम एम का, एट एम एम का क्लियरेंस लिया है। तो अब आपका ये फ्रंट व्यू कंप्लीट हो गया, अब आपका ये फ्रंट व्यू कंप्लीट हो गया। अब हम बनाएंगे इसका साइड व्यू। साइड व्यू बनाना बहुत आसान है, साइड व्यू बनाना बहुत आसान है। जब आपने क्या बना लिया, फ्रंट व्यू बना लिया, तो अब साइड व्यू में कुछ नहीं बचा है। फ्रंट व्यू बना लिया तो साइड व्यू में अब कुछ नहीं बचा है। साइड व्यू क्या होता है, देखो जब आप इसको साइड से देखोगे, जब आप इसको साइड से देखोगे तो आपको अब ये जो सेकेंडरी Beam का आई दिखाई देगा हैचिंग वाला, और मेन Beam का वेब दिखाई देगा, मेन Beam का वेब दिखाई देगा, वेब की वेब दिखाई दिया, और वेब के ऊपर क्या दिखाई दिया आपको, फ्लैंज की थिकनेस, उसकी मोटाई, और नीचे भी फ्लैंज की थिकनेस, उसकी मोटाई, और इसमें लगी हुई क्या दिखाई दे रही है आपको, ये आई दिखाई दे रहा है सेकेंडरी Beam का। तो मैं इसको स्केल को पहले तो सही कर लूं, स्केल को सही कर लेना है। स्केल को सही करने के बाद ऊपर से मैं इसकी प्रोजेक्शन लाइन ले लेता हूँ। ये प्रोजेक्शन लाइन मैं इसको इधर से रब कर दूँ मुझे, क्योंकि वो बनाना है यहाँ पर। तो मैं इसकी प्रोजेक्शन लाइन यहाँ पर लेकर गया, नीचे से ये है, यहाँ पर इसकी प्रोजेक्शन लाइन में ये लेकर गया, ये प्रोजेक्शन लाइन में इधर से लेकर गया, ये लेकर गया। इसको मैंने इधर से क्या किया, जिग जैक फॉर्म में कट कर दूं, क्योंकि ये लेंथ मुझे दी नहीं गई है, ये लेंथ मुझे दी नहीं गई है तो मैं कितनी भी ले सकता हूँ। ऐसे ही इस साइड से मैंने इसको जिग जैक फॉर्म में कट कर लिया, ऐसे ही इसको जिग जैक फॉर्म में मैंने इधर से कट कर लिया। ये जो एक्स्ट्रा है उसको मैं रब कर दूँ, इधर से भी और इधर से भी और इस साइड से भी और इस साइड से भी। क्लियर है, कोई कंफ्यूजन? अब इसकी थिकनेस ले लो, इसकी फ्लैंज की थिकनेस दिखाई दे रही है ना आपको, फ्लैंज की थिकनेस दिखाई दे रही है तो फ्लैंज की थिकनेस दिखा दीजिए। ये फ्लैंज की थिकनेस आपको दिखाई दे रही है, ये वाली फ्लैंज की थिकनेस ये, और फ्लैंज की थिकनेस नीचे भी दिखाई दे रही है आपको, फ्लैंज की थिकनेस आपको नीचे भी दिखाई दे रही है, तो फ्लैंज की थिकनेस नीचे भी। अब देखो ये मेन Beam है, ये मेन Beam है, मेन Beam का आपको ये जो बीच का पोर्शन है वेब, ये वाला दिखाई दे रहा है साइड से, तो ये दिखा दिया। ऊपर आपको इसकी मोटाई दिखाई दे रही है फ्लैंज की, ये वाली मोटाई ये दिख रही है, ये मोटाई दिखा दी। अब ऐसे ही इसकी मोटाई दिखाई दे रही है, थिकनेस दिखाई दे रही है नीचे फ्लैंज की, ये दिखा दी। अब इसके बीच में आपको क्या दिखाई दे रही है, आपको सेकेंडरी Beam का आई दिखाई दे रहा है, ये हैचिंग वाला। तो हम इसको कैसे दिखाएंगे, देखो आपको क्या करना है, जो हमारी ये थी इसका सेंटर पॉइंट पकड़िए, क्योंकि हम मिड पॉइंट पर दिखाएंगे। तो एक सेंटर लाइन ऐसे ड्रॉ कर दो आप, एक सेंटर लाइन ऐसे ड्रॉ कर दीजिए, ऐसे ड्रॉ की। अब जितना ये आपने सेक्शन लिया है, जितना ये आपने पोर्शन लिया है, ये पोर्शन आपने लिया है, इसका भी कर दो हाफ, इसका भी हाफ कर दो, और एक सेंटर लाइन इधर से दिखा दो, एक सेंटर लाइन इधर से दिखा दो ऐसे, ठीक है। अब ये जो आप, अब ये जो आप Beam बनाएंगे ये बीचों बीच बनेगी इसमें। अब जो ये Beam बनेगी इसके बीचों बीच बनेगी, ठीक है। अब जो भी Beam बनेगी वो बीचों बीच बनेगी। अब बीचों बीच बनाएंगे। अब आपको क्या करना है, इसकी प्रोजेक्शन लाइन लो भाई, हाइट तो यही है, इसकी डेप्थ तो यही है 250, तो 250 की ऊपर से आप ये लेकर जा सकते हो इसकी प्रोजेक्शन लाइन। तो ये था, इसकी प्रोजेक्शन लाइन लेकर जा सकते हो। तो ये मैं प्रोजेक्शन लाइन ये लेकर गया, जितनी हमें रफ करनी होगी हम रफ कर लेंगे। ऊपर मैं इसको रफ कर दूं। अब नीचे भी यही है इसकी प्रोजेक्शन लाइन, भाई हाइट तो यही है इसकी, डेप्थ तो यही है इसकी, तो ये इसकी प्रोजेक्शन लाइन मैं नीचे लेकर गया ये। अब इसको मैंने रफ किया, ये इधर से भी रफ कर दूं, ये इधर से भी रफ कर दूं, क्योंकि हमें इसकी जरूरत नहीं थी। अब इसकी मैं चौड़ाई देखता हूं, बी जो सेकेंडरी Beam का फ्लैंज है, सेकेंडरी Beam का फ्लैंज की चौड़ाई, width of, width of flange B, B है इसकी, बी है इसकी one hundred, one hundred twenty five M M. इसको मैंने डिवाइड किया स्केल से, तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो पच्चीस एम एम आ गया। पच्चीस एम एम का मतलब टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो आपको क्या करना है, इस सेंटर लाइन से टू पॉइंट फाइव का हाफ इधर और टू पॉइंट फाइव का हाफ इधर। तो मैंने यही काम किया, टू पॉइंट फाइव का, टू पॉइंट फाइव का हाफ तो मैंने किया इस साइड, और पॉइंट एक ऊपर भी मार्क किया और 2.5 का हाफ इस साइड किया और पॉइंट मैंने ऊपर भी मार्क किया और जो एक्स्ट्रा है उसको मैंने इस साइड से भी रब कर दिया और जो एक्स्ट्रा है इस साइड से मैंने रब किया। ऐसे ही मैंने इस साइड से भी इसको रब कर दिया जो एक्स्ट्रा थी, ठीक है। 2.5 का हाफ करने के बाद ऐसे ही मैंने इस साइड से भी रब कर दिया। अब ये मेरे पास फ्लैंज की विड्थ आ गई, फ्लैंज की विड्थ आ गई। थिकनेस ऑलरेडी आपने ही निकाल रखी है, थिकनेस ऑलरेडी आपने ही निकाल रखी है। देखो मैं इसको भी रब कर दूं, इसकी भी मुझे जरूरत नहीं पड़नी है क्योंकि बाद में आप रब करोगे तो दिक्कत आएगी, क्योंकि आप यहाँ पर वेब बना दोगे। थोड़ी सी छोड़ दो इसकी सेंटर लाइन के लिए। तो ये आप यहाँ से लेकर जाइए इसकी थिकनेस, इसकी थिकनेस आप यहाँ पर लेकर गए तो यहाँ पर आके आपने बीच में गैप छोड़ दिया और ये बनाया यहाँ पर इसकी फ्लैंज, ठीक है। ऐसे ही इसकी थिकनेस लेकर जाइए फ्लैंज की, सेकेंडरी Beam के फ्लैंज की प्रोजेक्शन लाइन आप इधर से लेकर गए और ये आप बनाया आपने यहाँ पर इसकी थिकनेस। क्लियर है। अब आपको वेब बनाना है, इसकी thickness of web, thickness of web T W, T W, T W आपके पास है six point nine M M, six point nine M M को आपने डिवाइड किया 5 से, 6.9 एम एम, तो मैंने six point nine divided by, sorry six point nine divided by divided वो कर दिया मैंने, divided by five is equal to आपके पास वैल्यू आई one point three eight, one point three eight M M. अब आप इसको कैसे कैसे लगाएंगे, तो आपको एक एम एम की ही अप्रोक्स कुछ चीज़ें रख देनी है। ये सेंटर लाइन से ना एक एम एम से थोड़ा इधर और एक एम एम से थोड़ा इस साइड, ठीक है, और ये आपको बना देना है। देखो थोड़ा तो आपको मैनेज करना ही पड़ेगा जब आपको इतनी कम वैल्यू आएगी, ठीक है। तो ये आपका क्या बन गया, सेकेंडरी Beam का ये आई सेक्शन जो आपको दिखाई दे रहा है वो बना दिया। अब आपको जब आप इधर से देख रहे हो तो इसमें क्या दिखाई दे रही है लगी हुई, इसमें आपको दिखाई दे रही है वेब क्लीट, वेब क्लीट एंगल दिखाई दे रही है। तो वेब क्लीट एंगल की ये प्रोजेक्शन लाइन में ऊपर से ले लूँ, यहाँ पर यहाँ से ये प्रोजेक्शन लाइन में लेकर गया तो पॉइंट मार्क कर लेता हूँ। ये प्रोजेक्शन लाइन थी तो ये पॉइंट मैंने मार्क किया और वेब क्लीट की ये मैं यहाँ पर बनाया और इधर बनाया, जितनी जाएगी वो हम बाद में देख लेंगे। अब वेब क्लीट की ये यहाँ से पॉइंट मार्क किया मैंने, अब इसको बनाइए, ये यहाँ पर बनाया और ये यहाँ पर बनाया, ठीक है। इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं ना। अब देखो ये आपको कितनी है 90, ये कितनी है 90 और 90, तो 90 एम एम, क्योंकि ये तो मैंने बना ली, ये तो 140 बना ली मैंने। 90 को जब मैंने डिवाइड किया था 5 से तो अट्ठारह पंजे नब्बे, ठीक है, अट्ठारह पंजे नब्बे, तो आपको कितना लेना है अट्ठारह, यानी कि one point one point eight, one point eight centimetre. तो आप इस साइड कितना 1.8 जितनी है उतनी लेकर जाएंगे, 1.8 सेंटीमीटर आपने निकाली और 1.8 सेंटीमीटर आपने इस साइड निकाली, 1.8 सेंटीमीटर, 1.8 सेंटीमीटर इधर, 1.8 सेंटीमीटर इधर, और ये आपने की एक्स्ट्रा रफ।
ये आपने एक्स्ट्रा की रफ, इधर से भी इधर से भी। अब देखो एक चीज यहां पर देखो, जब आप इसको देख रहे हो तो ये वाली मोटाई दिखाई दे रही है और ये 10 एम एम की है, 10 एम एम की ये मोटाई दिखाई दे रही है, जैसे मैंने यहां पर बनाया, जैसे मैंने यहां पर बनाया 10 एम एम यानी कि 2 एम एम, तो 2 एम एम की आप यहां पर बनाएंगे इसकी मोटाई जो आपको दिखाई दे रही है, और 2 एम एम की यहां पर बनाएंगे आप इसकी मोटाई जो आपको दिखाई दे रही है इधर से देखने पर। क्लियर है? ये आपको बनानी होगी, ये मोटाई दिखाई देगी इसकी, ये तो दिखाई है नब्बे, नब्बे में इधर की मोटाई भी तो दिखाई दे रही है साइड की, ये वाली इसकी जो मोटाई है वो भी तो दिखाई देगी, वो आपने बनाया। अब इसमें आप रिवेट काट दो, अब आप इसमें रिवेट काट दो। रिवेट काटने के लिए देखो मैं रिवेट की प्रोजेक्शन लाइन ले लूँ, ये रिवेट थी तो रिवेट की प्रोजेक्शन लाइन मैं यहाँ से लेकर गया, ये वाली और ये वाली जो होगी एज डिस्टेंस हम दिखा देंगे। ये रिवेट थी, इसकी भी मैं प्रोजेक्शन लाइन लेकर गया, पॉइंट मार्क किया, ये यहाँ पर और ये यहाँ पर। एंड डिस्टेंस आपकी कितनी थी, एंड डिस्टेंस 40 यानी कि एट एम एम, तो एट एम एम आपने इधर से दिखाया, कितना दिखाया, एट एम एम, तो एट एम एम पर ये आपने रिवेट यहाँ पर बनाई और यहाँ पर बनाई। ऐसे ही इधर से आइए, एट एम एम आपने लिया और ऐसे ही आपने रिवेट यहाँ पर बनाई। जो ये एक्स्ट्रा है इसको रब कर दीजिए, इधर से भी इसको रब कर दीजिए, इधर से भी इसको रब कर दीजिए। तो ये आपकी हो गई, क्लियर है। तो ये आपका क्या बन जाता है, ये आपका बन जाता है यहाँ पर साइड व्यू। अभी बहुत सारी चीज़ें जो हमें इसमें दिखानी है, बहुत सारी चीज़ें जो हमें दिखानी है, इसकी नेमिंग कर दीजिए। जैसे कि ये आपका एच है, जैसे कि ये आपका मेन बीम का एच है, तो ये आपने इसका एच दिखाया, एच, एच कितना है 500। और जैसे कि ये इसका थिकनेस ऑफ फ्लैंज है टी डब्ल्यू, सॉरी टी एफ, मैं टी डब्ल्यू बोल रहा हूँ, टी एफ कितना है इसका, टी एफ कितना है इसका 14.7, मेन बीम की बात हो रही है। जैसे कि सेकेंडरी बीम की ये क्या है, विड्थ है, विड्थ कितनी है टू वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव दिखा दीजिए, B is equal to one hundred twenty five, ठीक है। अब इसकी थिकनेस कितनी है वो भी आप शो कर सकते हैं, टी एफ फ्लैंज की thickness, T F, T F है इसकी ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है। इसकी वेब कितना है, टी डब्ल्यू कितना है वो भी शो कर दो, टी डब्ल्यू, टी डब्ल्यू कितना है six point nine, six point nine M M, ठीक है। ये आपने यहाँ पर जो दिखाई है ये सारी वैल्यू दिखा दीजिए, पिच डिस्टेंस, एज डिस्टेंस दिखा दीजिए, पिच डिस्टेंस और ये डिस्टेंस दिखा दीजिए। ये कितना है आपका 40, ये कितना है आपका 60, ये कितना है आपका 40, ठीक है। अब ये भी आपका 40 है, यानी कि देखो ये भी आपका कितना है 40, ये भी आपका 40 है, और इधर ये कितना बचा है यहाँ तक 50, टोटल 90 था ना, टोटल 90 था तो ये आपका 50 बचा, तो ये दिखा सकते हैं, ठीक है। अब आपका ये फ्रंट व्यू और ये साइड व्यू कंप्लीट हो गया। ये मेन बीम थी और ये आपकी क्या है सेकेंडरी बीम। यहां पर आप लिख सकते हो सेकेंडरी बीम। ये कौन सी है, I S M B, I S M B 250 at the rate 365.9 newton per metre, ठीक। तो इसी के साथ आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाए, आपको क्वेश्चन फ्रंट व्यू और साइड व्यू पूछा जाए, कौन सा क्वेश्चन किया ये आपने, फ्रंट व्यू साइड व्यू किसका बनाया, framed beam to beam connection का। यहां पर लिख सकते हो framed beam to beam connection, framed beam to beam connection का ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है इसी के साथ, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाए framed beam to beam connection का या कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो उसमें आपको सारी वैल्यूज ऐसे दिखानी होगी जैसे हमने यहां पर आपको दिखाई है, जैसे हमने आपको यहां पर दिखाई है, सारी वैल्यूज ये आपको ऐसे दिखानी होगी, ठीक है। तो चलिए अब हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, अभी के लिए थैंक यू.